Hello friend, welcome to the channel Solution. आप देख रहे हैं हमारा Expharm एक्सक्लूसिव सीरीज और आज की सीरीज में हम बात करने वाले हैं to study the anti inflammatory activity of given drug using carrageenan induced paw oedema method. Simple सा प्रैक्टिकल है, बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। जब कभी इसे हम ऑनलाइन की जगह ऑफलाइन क्या करते थे, इन वीवो तरीके से करते थे, तो इसका जो एक्सपेरिमेंटल का लर्निंग ऑब्जेक्ट है वो काफ़ी अच्छा आया हुआ करता था। बट चूंकि ये इन वीवो नहीं होकर के इन सिलिको मेथड है, यहाँ पे आपको कोई भी एक्सपेरिमेंटल एनिमल यूज़ नहीं करना है, रियल फॉर्म में सब कुछ वर्चुअल फॉर्म में होगा। चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बेसिक प्रोटोकॉल का। इसके लिए हम यूज़ करते हैं एक मशीन जिसे हम कहते हैं प्लेथिस्मोमीटर या plethysmograph, जो कि आपको ये रीडिंग दिखाएगा कि भैया एक्चुअली में inflammation कितना है। जब आप उसको ड्रग दोगे तो उस ड्रग का असर हो रहा है कि नहीं, और अगर ये हो रहा है तो inflammation को कितना कम कर रहा है ये भी आप देख सकते हो। इसका वाइस वर्सा भी कर सकते हैं, inflammation कम हो रहा है तो इससे हम जस्टिफाई कर सकते हैं स्क्रीनिंग मॉडल के तरीके से कि हाँ, आपका जो दिया गया ड्रग है उसके अंदर Anti-Inflammatory activity होती है। तो समझ लीजिए कि Anti-Inflammatory activity होती क्या है। Anti-Inflammatory activity मतलब ऐसी एक्टिविटी जो inflammation को कम करती है। क्वेश्चन फिर से अराइज होता है कि inflammation है क्या। Inflammation एक ऐसा प्रोसेस है जो बेसिकली हमारे लिए एक अच्छा है अगर ये कंट्रोल मैनर में हो तो, क्योंकि ये हमें सिग्नल वार्निंग के फॉर्म में देता है कि there is something wrong going on in your body, आप उसको एज सुन एज पॉसिबल रेक्टिफाई कर लो। तो inflammation के पीछे कई चीज़ें काम करती हैं, जैसे अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे प्रिंसिपल में तो आपको बता भी रहा है कि inflammation के लिए बेसिक जो लोकल मीडिएटर होते हैं, बेसिक जो हार्मोन्स होते हैं, local hormone, autacoid like histamine, serotonin, kinins, ये बहुत महत्वपूर्ण पार्ट प्ले करते हैं। और ये पूरा का पूरा होता है प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस की वजह से। और इसके बनने के लिए COX वन और COX टू दो पाथवे हैं, लॉक्स पाथवे और COX पाथवे, इनकी मदद से वो inflammation होता है। सो हम नहीं चाहते inflammation हो, क्योंकि inflammation से पेन होगा, रेडनेस होगा, तो हम उसको ठीक करने के लिए ड्रग यूज़ करते हैं। और अगर हम ये देखना चाहते हैं कि वो ड्रग काम करता है कि नहीं करता है, तो फिर डेफिनेटली उसके लिए आपको plethysmograph यूज़ करना पड़ेगा। बात यहाँ पे ये आती है कि inflammation हम कॉज कराएं कैसे। अलग अलग मेथड्स हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ मेथड्स जैसे आपको मैं सजेस्ट करता हूँ, यहाँ पे लिखा भी हुआ है, कुछ मेथड्स ऐसे हैं जिनमें मुख्य रूप से फॉर्मेलिन का सॉल्यूशन का इंट्रोड्यूशन करना, कैरेजिनन यूज़ करना, काओलिन यूज़ करना, ईस्ट यूज़ करना, डेक्स्ट्रॉन यूज़ करना, इनको हम यूज़ करके पाव में इंजेक्ट करके आपके पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंटल एनिमल में inflammation कॉज कर सकते हैं। जब inflammation कॉज हो जाएगा उसके बाद हम ड्रग देंगे, ड्रग का इवोल्यूशन चेक करेंगे कि वो inflammation कम कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। अगर कम किया तो that is very good कि आपका जो ड्रग है वो Anti-Inflammatory activity possess करता है, वो काम कर रहा है। तो आपने समझा बेसिक पार्ट, बेसिक प्रिंसिपल। चलिए मूव करते हैं एक्सपेरिमेंटल सेक्शन पे। यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन दे रहा है कि आपको बारह चूहे लेने हैं। बारह चूहे लेने के बाद अलग अकॉर्डिंगली इन सब के में आपको कैरेजिनिन को इंट्रोड्यूस करना है पाव में। सबके पावर में कैरेजिनिन इंड्यूस करना जरूरी इसलिए है क्योंकि आप सबको देखोगे कि किस एक पर्टिकुलर ड्रग को हम देते हैं किस पर्टिकुलर ग्रुप में, तो उस ग्रुप में inflammation कम होता है कि नहीं। तो inflammation कम होता है कि नहीं होता है ये तो जरूरी है जानना, लेकिन उसके लिए inflammation कॉज करना जरूरी है। सभी चूहों पे हम कैरेजिनिन को इंट्रोड्यूस करेंगे। उसके बाद थर्टी सेकेंड थर्टी मिनट्स तक हम वेट करेंगे।
इसके बाद हम एनिमल को दो ग्रुप में डिवाइड कर देंगे। ऑब्वियसली एक ग्रुप में छः एनिमल रखा जाएगा। इसके बाद हम एक ग्रुप में जिसको हम लोग बोल सकते हैं ड्रग, यहाँ पे ड्रग लिया है एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड 300 mg पर केजी, उसको देंगे और दूसरे ग्रुप में हम हमारा जो व्हीकल है उसको देंगे। उसके बाद फिर से आधा घंटे वेट करेंगे। उसके बाद हम पाव के जो एडिमा हुआ है, सूजन हुई है, इसको हम इवैल्यूएट करेंगे, उसके वॉल्यूम को नोट करेंगे। उसके बाद हम एक एक ग्रुप में ड्रग जिसको दिया है उसका मेजरमेंट करेंगे और जिसको ड्रग नहीं बल्कि व्हीकल दिया है उसका मेजरमेंट करेंगे और लास्ट में हम कंक्लूजन निकालेंगे कि हमारा दिया गया ड्रग काम करता है कि नहीं करता है। तो आपने समझा बेसिक प्रिंसिपल को। यह आपके सामने सिमुलेशन सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो चुका है, एनिमल दिख रहे हैं, हम एडमिनिस्टर करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा एक्सपेरिमेंटल एनिमल है उसके पाव में हम कैरेजिनन को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। इसके अलावा आपने देखा फॉर्मेलिन या फिर ईस्ट एक्सट्रैक्ट भी अपन डाल सकते हैं, फिलहाल कैरेजिनन डाल रहे हैं। इसके बाद इसके पाँव में inflammation आ जाएगा, तो हमने सभी के में पैर में inflammation कॉज करवा के डिवाइड कर दिया। एक ग्रुप आपके लेफ्ट साइड में व्हीकल ट्रीटेड, दूसरा ग्रुप है आपके राइट साइड में ड्रग ट्रीटेड। तो सबको हमको एक एक करके इंट्रोड्यूस करना है, मेजरमेंट लेना है पाव एडिमा का। व्हीकल ट्रीटेड ग्रुप से स्टार्ट करते हैं। पहले चूहे को हम क्लिक करते हैं तो देखिए इसको हम प्लेथिस्मोमीटर पे रखने वाले हैं। यहाँ पे फिर से हम उसको व्हीकल दे रहे हैं जिसकी आवश्यकता नहीं होनी चाहिए थी वीडियोज़ में दिखाने की। इसके बाद हम इसको वापस से प्लेथिस्मोमीटर में रख रहे हैं और इसके पाव का जो वॉल्यूम है वो नोट कर रहे हैं। पाव का वॉल्यूम कहने का मतलब है सूजन। एक बार सिंपल तरीके से समझिए, अगर आपके किसी पर्टिकुलर पाथ पार्ट में, हाथ में, पैर में सूजन कम है तो वो कम फूला हुआ नजर आएगा, सूजन ज़्यादा है तो वो ज़्यादा फूला हुआ नजर आएगा। तो कितना फूला हुआ है, मैं सरल लैंग्वेज में बोल रहा हूँ, वो आप यहाँ पे नोट कर रहे हो। अगर हम ड्रग देते हैं तो वो धीरे धीरे कम होना शुरू करेगा और कम होता है तो वो काम कर रहा है। तो पहला चूहा हमारा आपने देखा, इसका जो पाव वॉल्यूम था एम एल में वह है ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर। ये हमको नोट करते चलना है। दूसरे एनिमल को भी हमने लिया, दूसरे चूहे को भी हमने अपने जो भी व्हीकल था वो दिया। इसके बाद हम इसको वेट करते हैं। वेट करने के बाद इसके पैर को फिर से हम प्लेथिस्मोमीटर में डालेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे चेक करते हैं कि भैया कितना पाव वॉल्यूम शो कर रहा है। तो यहाँ पे पाव वॉल्यूम है इसका ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव। हर एक चीज़ आपको ऑब्जर्वेशन फाइल में नोट करते हुए चलना चाहिए। अगले चूहे को हम इंट्रोड्यूस करते हैं। यहाँ भी सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे, सब कुछ यहाँ पे सेम है जो कि आप अपने स्क्रीन के बीच में एक डेमो वीडियो के थ्रू वर्चुअल फॉर्म में देख सकते हो। सबको हम यहाँ पे कॉज करा रहे हैं, ड्रग दे रहे हैं या व्हीकल दे रहे हैं। थर्टी मिनट के बाद हम उसको प्लेथिस्मोमीटर में रख रहे हैं, उसके पाव के वॉल्यूम को नोट कर रहे हैं। इसका वॉल्यूम आया ज़ीरो पॉइंट सेवन एट। हर चीज़ें आप नोट करते हुए चलिएगा। इसके बाद बारी आती है अगले चूहे ऑफ द सेम ग्रुप यानी कि व्हीकल ट्रीटेड ग्रुप को देने की। यहाँ भी हम उसको व्हीकल एडमिनिस्टर कर रहे हैं। व्हीकल ट्रीटमेंट करने के बाद थर्टी मिनट हम वेट करेंगे। वेट करने के बाद इसके पाव का वॉल्यूम को नोट करेंगे और इसका पाव का वॉल्यूम है ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर। इस तरीके से हम एक और सेकेंड लास्ट को इंट्रोड्यूस करते हैं। Process will be the same. Here we will going to introduce the vehicle to the vehicle treated group. उसके बाद हम वेट करेंगे आधे घंटे, क्योंकि इसको एक्ट करने के लिए समय लगेगा। आधे घंटे बाद हम प्लेथिस्मोमीटर में ट्रांसफर करेंगे और इसके वॉल्यूम को नोट करेंगे। इसका वॉल्यूम है ज़ीरो पॉइंट सेवन सेवन ml। एक चीज़ आपको बता दूं बीच बीच में कि प्लेथिस्मोमीटर जैसा दिखता है वह ऐसा सिंपल सा इंस्ट्रूमेंट्स है, उसमें हम मरकरी यूज़ क्या करते थे, पारा। इसका कारण ये था कि वो चिपकता नहीं है और वो डिस्प्लेसमेंट ज़्यादा अच्छे शो करता है। तो उसको हम यू शेप की नली होती है जिसमें हम पैर में एक मार्क लगा लेते हैं कि इतने सेंटीमीटर तक हम उसको मार्क करेंगे, इतने सेंटीमीटर को हम डिप करेंगे, जिससे ज़्यादा नहीं उससे कम नहीं, ताकि सबके लिए चीज़ें सेम टू सेम हो। और वो आपको प्रोसीजर में दिख भी गया था। तो इस तरीके से हम डिस्प्लेसमेंट वैल्यू नोट कर सकते हैं। फाइनल चूहा है हमारा व्हीकल ट्रीटेड का, इसको भी इंट्रोड्यूस करते हैं और ये देख लेते हैं कि इसके पाव में कितना inflammation हुआ है जब हमने इसको कैरेजिनन दिया और इसके बाद हमने व्हीकल दिया। व्हीकल मतलब कोई भी ड्रग नहीं दिया हुआ है, तो इसका कितना inflammation है वह है 0.73। तो हमने व्हीकल ट्रीटेड का नोट किया। वैसे ही हम शुरू करते हैं, चलिए आपके ड्रग ट्रीटेड का। ड्रग ट्रीटेड ग्रुप में से एक लेते हैं और उसको इंट्रोड्यूस करते हैं। तो अगर ये ड्रग काम कर रहा है, Anti-Inflammatory activity possess कर रहा है, तो उसका जो inflammation होगा वो as compare to the previous one vehicle treated group की तुलना में कम होगा। और वो यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, इसकी वैल्यू आई है 0.55। दूसरा एनिमल ले लेते हैं ड्रग ट्रीटेड ग्रुप का और ये देखते हैं कि इसका क्या है पाव वॉल्यूम का एक एम एल मेजरमेंट। जितना कम होगा उतना हमारा ड्रग काम कर रहा है और ओवरऑल हम एवरेज निकाल करके देख सकते हैं। इसका आया 0.49। देखते जाइए कि आपकी वैल्यू कम होती जा रही है, तो इसको हम समझ सकते हैं कि वो ड्रग काम कर रहा है। अगले चूहे को लेते हैं ड्रग ट्रीटेड ग्रुप में से। एक चीज़ आप और ध्यान में रखिएगा, Anti-Inflammatory एक्टिविटी का मतलब ये है कि वो या तो COX के पाथवे को या तो लॉक्स के पाथवे को इनहिबिट करके फाइनली प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को कम करेगा, क्योंकि inflammation का सिम्टम है रेडनेस, हीट और स्वेलिंग और आखिर में पेन होना। यहाँ पे आप देख लीजिए जिसको हमने रखा था इसका जो वॉल्यूम आया है वह 0.58। इसके बाद हम एक और चूहे को इंट्रोड्यूस करते हैं। इंट्रोड्यूस करने के बाद हम थोड़ा सा इसको वेट करेंगे ताकि ड्रग की एक्टिविटी देने में तो समय लगता है, वो समय पूरा मिल सके। और उसके बाद हम वापस से इसको प्लेथिस्मोमीटर में रखेंगे, इसके पैर को जहां तक हमने मार्क किया हुआ है उसको इंट्रोड्यूस करेंगे। इसमें आपको ऐसा लग रहा है कि एनिमल को डिप किया गया है, बट एक्चुअली उसके हम पाव को डिप करते हैं, पैर के तलवे को डिप करते हैं। और यहाँ पर जो इसकी वैल्यू आई है वह 0.51। इसके बाद हम पाँचवें नंबर के चूहे को इसी ग्रुप में से इंट्रोड्यूस करते हैं और इसकी वैल्यू भी नोट कर लेंगे। ये एक ऐसा एक्सपेरिमेंट है जिसको करने में आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिलता है, क्योंकि ये जो प्रैक्टिकल है वो बहुत इजी है और इजी होने के कारण से हम बहुत अच्छे से समझ भी सकते हैं और समझा भी सकते हैं। पांचवें चूहे का जो पाव वॉल्यूम आया मेजरमेंट वो था 0.56, ये हमने नोट कर लिया। और आखिरी में ड्रग ट्रीटेड ग्रुप का आखिरी चूहा ले रहे हैं और इसका भी हम मेजरमेंट चेक करेंगे कि इसका जो inflammation हुआ था उसको ठीक करने के लिए जो हमने ड्रग दिया Anti-Inflammatory ड्रग, इसने इसके पैर के स्वेलिंग को कितना कम किया और इसकी जो वैल्यू आई प्लेथिस्मोमीटर में रखने के बाद यह है 0.53 M L. तो इस तरीके से हमने व्हीकल ट्रीटेड और ड्रग ट्रीटेड दोनों के चूहों का मेजरमेंट ले लिया with the help of plethysmometer. अब हम चलते हैं ऑब्जर्वेशन पे। ऑब्जर्वेशन देखिए, दो ग्रुप बना है, व्हीकल ट्रीटेड और ड्रग ट्रीटेड। व्हीकल ट्रीटेड की वैल्यू हमने नोट की थी तो inflammation थोड़ा ज़्यादा दिख रहा था आपको। ओवरऑल जो inflammation आया वह है 0.75 अगर मैं दो डिजिट तक लूँ तो। इसके बाद ड्रग ट्रीटेड ग्रुप जिसको हमने ड्रग दिया था Anti-Inflammatory ड्रग का, इसका एवरेज आया वो था 0.53, दो डिजिट तक यहाँ भी ले लूँ तो। तो यहाँ पे देखिए 0.75 0.53, तो इसका मतलब साफ है कि 0.53 0.75 से कम है, इसका मतलब है कि इसमें inflammation कम है। Inflammation कम है, इसका मतलब यह है कि आपके ड्रग ने काम किया। तो इस तरीके से आज के प्रैक्टिकल में हमने कंक्लूजन क्या निकाला, decrease average paw volume in drug, जो कि यहाँ पे था acetyl salicylic acid treated animal shows anti inflammatory activity of drug acetyl salicylic acid. मतलब सिंपल सा है कि जिस ड्रग के कारण से आपने Anti-Inflammatory एक्टिविटी दी वो ये दिखा रहा है कि पाव के वॉल्यूम को, inflammation के वॉल्यूम को, सूजन के वॉल्यूम को वो कम कर पा रहा है। तो ये था हमारा आज का सिंपल सा प्रैक्टिकल जिसे हमने परफॉर्म किया Expharm Software के through. Thank you so much for watching इस वीडियो। अगर आपको पसंद आ रही है हमारी मेहनत तो please do support us. Thank you and do take care of yourself.